नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से the rural fight YouTube channel पर मैं स्वागत करता हूं। तो आज की वीडियो मैं New youtubers के लिए लेकर के आया हूं। आज के दिन आप देखोगे तो इस तरह की डमी लिए हुए आपको youtubers मिल जाएंगे जो इंटरव्यू करते नजर आएंगे या फिर पत्रकारिता करते नजर आएंगे। तो उनके ऊपर मैंने रिसर्च करके या उनके वीडियोस देख करके मैंने तीन मिस्टेक्स को नोटिस किया है। तो चलिए आज हम उन तीन मिस्टेक्स के बारे में बात करते हैं जो न्यू यूट्यूबर करते हैं। तो सबसे पहले बड़ी मिस्टेक के बारे में बात करेंगे। दोस्तों, जब कोई पत्रकार, journalist किसी के पास इंटरव्यू करने के लिए जाता है तो उससे मिल करके मैंने कई youtubers को नोटिस किया है कि वो सबसे पहले उसका धन्यवाद करते हैं कि आपने हमें टाइम दिया, इसके लिए हम आपका धन्यवाद करते हैं। ठीक है, तो दोस्तों ये आ, मेरी नज़र से गलत है। आप धन्यवाद करना चाहते हैं तो धन्यवाद लास्ट में होता है, सबसे पहले उसका welcome होता है कि आप हमारे चैनल पर आए, इसके लिए आपका आभार है, welcome है, स्वागत है। तो इस तरह से सबसे पहले आप उसका स्वागत कीजिए और स्वागत करने के बाद जब आपका सारा इंटरव्यू हो जाए या सारी कहानी ख़त्म हो जाए, उसके बाद आप उसका धन्यवाद कीजिए कि आपने हमें इतना टाइम दिया, इसके लिए हम आपका धन्यवाद करते हैं, thanks for your precious time. तो ये इसका अच्छा तरीका रहेगा। तो चलिए दूसरी मिस्टेक के बारे में बात करते हैं। दूसरी जो मिस्टेक है वो इंट्रोडक्शन में आप करते हैं। जब भी आप किसी का इंट्रोडक्शन करवाते हैं या फिर जब किसी से इंट्रोड्यूस करवाते हैं, तो चलिए दोस्तों आज मैं आपको इंट्रोड्यूस करवाने जा रहा हूं दुनिया की महान हस्ती, बहुत ही एनर्जेटिक और हरियाणा के अंदर तबाह मचाने वाले और धुम्मा उठाने वाले कलाकार राहुल फोगाट जी से। इंट्रोडक्शन हो गया। उसके बाद जब आप उससे इंटरव्यू के लिए उसके आगे माइक करते हैं तो सबसे पहले कहते हैं कि सबसे पहले हमारे दर्शकों को आप अपना नाम बता दीजिए। तो मेरे दोस्त, मैं आपको बताना चाहता हूँ, जब आपने इतना बड़ा, इतना अच्छा इंट्रोडक्शन उनका करवा दिया कि दुनिया की महान हस्ती और फलाना ढिमका राहुल फोगाट, यदि आपने उसका नाम ले दिया राहुल फोगाट, तो फिर आप दोबारा उनसे क्यों कह रहे हैं कि आप अपना नाम बता दीजिए? क्या आपकी, आपने जो नाम बताया उसकी स्पेलिंग गलत थी? नहीं ना। तो फिर यहाँ पे हमें दोबारा से नाम पूछने की ज़रूरत नहीं है। ये भी एक बहुत बड़ी गलती मानी जाती है। इससे लोग आपको अंडर जज करते हैं कि इस पत्रकार को, journalist को इतना ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं है। तो चलिए थ्री, थर्ड मिस्टेक्स के बारे में बात करते हैं। तो थर्ड मिस्टेक है लिस्ट ऑफ क्वेश्चंस। जब आप किसी के पास इंटरव्यू करने जाते हैं, किसी के बाइट लेने जाते हैं, किसी से आ, किसी मैटर पे जाते हैं, तो वहाँ के बारे में सबसे पहले हमारे पास रिसर्च होनी चाहिए कि कौन से एरिया है, कहाँ, कैसे हुआ, कब हुआ, क्यों हुआ।
तो उसके बारे में हमें कुछ चीज़ें ऑलरेडी पता होनी चाहिए। ये नहीं कि हम सारी चीज़ें ही उनसे पूछेंगे, सारी चीज़ें ही पूछेंगे तो आप फिर किस लेवल के पत्रकार हैं। कुछ चीज़ें आपके पास होनी चाहिए ऑलरेडी, आपको चाहे वो किसी दोस्त से पता की हो, चाहे वो कहीं से रिसर्च करके पता की हो, चाहे वो गूगल से पता की हो, कहीं ना कहीं से आपके पास रिसर्च होनी चाहिए और आपके पास लिस्ट ऑफ क्वेश्चंस होनी चाहिए। क्वेश्चंस की लिस्ट होनी चाहिए, आपको कौन सा क्वेश्चन कब और कैसे पूछना है, ठीक है। यदि आप इतने अच्छे एक्सपीरियंस्ड हैं कि आपको लिस्ट ऑफ क्वेश्चंस की ज़रूरत नहीं है, then it doesn't matter, फिर कोई बात नहीं है। और यदि आप न्यू हैं तो मेरे हिसाब से आपके पास लिस्ट ऑफ क्वेश्चंस होनी चाहिए, कि क्वेश्चंस की लिस्ट होनी चाहिए कि मुझे सबसे पहले उसके, uh, उसके घर परिवार के बारे में बात करनी है, फिर उसके करियर के बारे में बात करनी है, फिर आगे कौन सी बात करनी है, आगे उसकी शादी के बारे में बात करनी है, फिर आप और धीरे-धीरे आगे जैसे जैसे, अ, जो भी आपके क्वेश्चंस हों वो आप एक सीरीज़ में सेट कर लीजिए। यदि आपके पास लिस्ट ऑफ क्वेश्चंस नहीं है तो हो सकता है कि आप लास्ट वाला क्वेश्चन पहले पूछ लें और पहले वाला बाद में पूछें, तो उसमें थोड़ा सा गड़बड़ हो जाती है। तो ये थी दोस्तों 3 big mistakes of new youtubers और New journalist. तो आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। यदि आपको ये वीडियो पसंद आई तो आपको पता ही है क्या करना है। Yes, so see you in the next video. By the time, take care, be happy, keep.